तो हेलो गाइस, मैं Vinod Malviya V M editor YouTube channel पे मैं आपका स्वागत करता हूं। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइबर कर देना और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लेना। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं, लेट्स गो.
तो गाइस सबसे पहले आपको पिक्सार्ट एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे सफ़ेद वाला बैकग्राउंड लेना है। तो गाइस सारे बैकग्राउंड पीएनजी का लिंक मैं नीचे दे दूंगा, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर लेना है ना गाइस। तो गाइस सबसे पहले आपको बैकग्राउंड ओपन करना है पिक्सार्ट एप्लीकेशन में। बैकग्राउंड ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पे एक फोटो ऐड करेंगे अपन। तो ऑप्शन को स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे ऐड फोटो पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। तो गाइस ऐड फोटो पे क्लिक करने के बाद यहाँ से एक फ़ोटो ऐड कर लेंगे अपन। तो मैं ऐड कर लेता हूँ इसको यहाँ से। तो गाइस इस प्रकार से एक फ़ोटो मैंने ऐड कर लिया। इसको मैं क्रॉप करूँगा, यहाँ से क्रॉप वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। तो गाइस यहाँ पे क्रॉप वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से क्रॉप कर लूँगा, हाफ बॉडी रखूँगा इसको यहाँ पे इतना। उसके बाद यहाँ से राइट क्लिक कर दूँगा गाइस। गाइस राइट क्लिक करने के बाद इसका बैकग्राउंड रिमूव करेंगे। तो इसके लिए चलेंगे अपन कैंची वाले बटन पे, यहाँ पे क्लिक करेंगे गाइस, प्रश्न वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद तो गाइस यहाँ पे प्रोसेस होने लग गई है। देखिए प्रोसेस होने के बाद यहाँ से सेव वाले बटन पे क्लिक करेंगे अपन। तो गाइस इतना काम करने के बाद यहाँ से आपको इसको इस प्रकार से बड़ा कर लेना है, इतना जूम कर लेना है ना गाइस। तो गाइस इतना जूम करने के बाद इस प्रकार से एडजस्ट कर लेना है। तो गाइस इतना काम करने के बाद यहाँ से इरेजर करेंगे। इरेजर टूल पर क्लिक करने करने के बाद इसकी इरेजर सेटिंग देखेंगे, इरेजर क्लिक करेंगे गाइस। तो गाइस यहाँ से साइज बढ़ा लेंगे, हार्डनेस को कम करेंगे और ओपेसिटी को भी कम कर देंगे गाइस। लगभग इतना इतना रखना है। उसके बाद इस प्रकार से आपको इरेजर करना है नीचे नीचे का पार्ट्स। तो गाइस इस प्रकार से आपको इरेजर करना है, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। तो गाइस आपको इस प्रकार से इरेजर कर लेना है। तो गाइस इतना इरेजर करने के बाद देखिए इतना काम अपना कंप्लीट हो गया। तो यहाँ से राइट क्लिक करेंगे। तो गाइस इस फोटो का काम कंप्लीट हो गया। अब दूसरा फोटो ऐड करेंगे अपन, उसके लिए फिर से ऐड फोटो पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। तो करने के बाद इसका बैकग्राउंड रिमूव करेंगे। तो इसके लिए वही प्रोसेस है, अपने कैंची वाले बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। उसके बाद यहाँ प्रश्न वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे गाइस। तो गाइस इतना काम करने के बाद देखिए प्रोसेस अपनी हो रही है। तो यहाँ से सेव वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो गाइस देखिए इसका भी बैकग्राउंड अच्छे से रिमूव हो गया है ना।
गाइस बैकग्राउंड रिमूव हो गया है तो इसको अपन एडजस्ट करेंगे यहाँ पे। इस प्रकार से मैं बड़ा इसको कर लेता हूँ। तो गाइस इतना बड़ा रखूँगा मैं इसको। तो गाइस इसका शेडो बनाएंगे। शेडो के लिए अपन यहाँ पे स्टिकर वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो गाइस रिसेंट पे क्लिक करेंगे तो गाइस यहाँ पे पहले से मैं सर्च कर लेता हूँ पीएनजी। तो आप भी सर्च कर लेना शेडो पीएनजी। तो यहाँ पे शेडो पीएनजी ऐड करेंगे ये वाला। तो गाइस इसको ऐड करेंगे यहाँ पे। तो गाइस ऐड करने के बाद इसको छोटा करेंगे यहाँ पे इस प्रकार से गाइस। तो गाइस मैं इसको छोटा कर लेता हूँ फटाफट से। उसके बाद यहाँ पे पैरों के नीचे एडजस्ट कर लेता हूँ अच्छे से। करने के बाद लेयर वाले बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। उसके बाद मूव डाउन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। इस प्रकार से देखिएगा इस शेडो पैरों के नीचे चला गया है इफेक्ट। तो यहाँ से इसको मैं अच्छे से एडजस्ट, तो गाइस इस प्रकार से एडजस्ट करने के बाद इसको इसका एक डुप्लीकेट बना लेंगे। तो डुप्लीकेट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे इसको भी पैरों के नीचे लगा लेंगे गाइस। तो गाइस इतना काम कंप्लीट होने के बाद देखिए अपना आधा फोटो बनकर तैयार हो गया। तो गाइस पूरा फोटो बनाने के लिए फिर से अपन एड फोटो पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे तो गाइस यहाँ सारे पीएनजी और बैकग्राउंड का लिंक मैं नीचे दे दूंगा, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर लेना। तो गाइस यहाँ पे विग्नेट वाला पीएनजी ऐड करूँगा मैं, ये वाला ऐड करेंगे यहाँ से। तो गाइस इसको पहले तो सबसे पहले अपन इस प्रकार से घुमा लेंगे। घुमाने के बाद फुल स्क्रीन कर देंगे इस प्रकार से गाइस। गाइस फुल स्क्रीन करने के बाद यहाँ ब्लेंडिंग मोड ऑप्शन पे देखेंगे, ऑप्शन को क्लिक करेंगे, मल्टीपल करेंगे यहाँ से। तो गाइस मल्टीपल करने के बाद इसको और जूम करेंगे अपन इस प्रकार से। तो गाइस इतना जूम रखेंगे मैं, आप भी इतना जूम कर लेना गाइस इसको। गाइस इतना काम करने के बाद आप इसमें पक्षी का पीएनजी ऐड करेंगे। तो उसके लिए फिर से अपन एड फोटो पे क्लिक करेंगे गाइस यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये वाला पीएनजी मैं ऐड करूँगा, यहाँ से ऐड करेंगे गाइस, इसको ऐड करेंगे। तो गाइस ये पीएनजी है तो इसका ब्लेंडिंग मोड ऑप्शन देखेंगे पहले। तो यहाँ ऑप्शन को स्क्रॉल करेंगे, ब्लेंडिंग मोड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे गाइस यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे इसको डार्कन कर देंगे गाइस। डार्कन करने के बाद यहाँ एडजस्ट करेंगे। तो गाइस यहाँ इस प्रकार से यहाँ पे छोटा करेंगे गाइस, इस प्रकार से गाइस यहाँ पे छोटा कर देंगे।
तो गाइस इतना काम करने के बाद देखिए अपना फ़ोटो बनकर तैयार हो गया है ना गाइस। तो इस प्रकार से मैं इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। तो गाइस एडजस्ट करने के बाद एक और टेस्ट पीएनजी है तो उसको भी मैं ऐड कर देता हूँ। यहाँ पे ऐड फोटो पे क्लिक करेंगे अपन यहाँ पे। तो गाइस ऑप्शन को गैलरी ओपन हो जाएगी। यहाँ पे मैं एक पीएनजी ऐड कर लेता हूँ। तो गाइस यहाँ भी पीएनजी ऐड कर लिया मैंने इसको। इसका भी ब्लेडिंग मोड ऑप्शन देखेंगे यहाँ से। ब्लेडिंग मोड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, स्क्रीन कर देंगे इसको। गाइस स्क्रीन करने के बाद यहाँ पे एडजस्ट करेंगे इस प्रकार से। तो गाइस देखिए अपना फोटो बनकर तैयार हो गया है ना गाइस। तो यहाँ से राइट क्लिक करेंगे गाइस। तो गाइस देखिए अपना फोटो बनकर तैयार हो गया। तो गाइस ऐसे ही फोटो एडिटिंग सीखने के लिए भाई का पेज फॉलो जरूर करना है और सब्सक्राइब पर तो गाइस करके ही जाना है ना गाइस। तो इसमें कलर ग्रेडिंग करेंगे, टूल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे है ना गाइस, एडजस्ट पे क्लिक करेंगे। तो गाइस यहाँ पे क्लियरिटी ऑप्शन को क्लिक करेंगे, उसके बाद हल्का से इसकी क्लियरिटी को बढ़ा के चौदह परसेंट रखेंगे गाइस। और सेचुरेशन को फिर से क्लिक करेंगे, सेचुरेशन को हल्का सा बढ़ा के लगभग लगभग रखेंगे गाइस बीस परसेंट के लगभग रखेंगे गाइस। तो गाइस इतना काम करने के बाद यहाँ से राइट क्लिक करेंगे। तो गाइस देखिए अपना फोटो बनकर तैयार हो गया है ना गाइस। तो गाइस लगभग लाइक टारगेट रखेंगे अपन पंद्रह। तो गाइस ज़्यादा नहीं मांगता मैं आपसे, पंद्रह लाइक टारगेट रखेंगे गाइस। तो लाइक करके ज़रूर जाना है ना गाइस। तो इससे क्या हमको मोटिवेटेड मिलता है और अच्छा लगता है गाइस हम हमको। तो गाइस यहाँ पे इसको सेव करेंगे, उल्टे तीर वाले बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। धन्यवाद गाइस, thank you.